भदोही विधानसभा सीट से BJP के वर्तमान विधायक रविन्द्रनाथ त्रिपाठी का BJP पार्टी से इस्तीफा देने का एक लेटर पैड वायरल हो रहा है। वायरल लेटर पैड में दावा किया जा रहा है कि कैबिनेट मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य के BJP छोड़ने के बाद भदोही से विधायक रविन्द्रनाथ त्रिपाठी ने भी BJP पार्टी छोड़ दिया है। वायरल लेटर पैड को संज्ञान में लेकर विधायक रविन्द्रनाथ त्रिपाठी ने ज्ञानपुर कोतवाली में तहरीर देकर लेटर पैड वायरल करने वाले व्यक्ति के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है और विधायक रविन्द्रनाथ त्रिपाठी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि मैं BJP का सिपाही हूँ और मरते दम तक BJP से जुड़ा रहूँगा। आपको बता दें कि प्रदेश के कैबिनेट मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य का BJP पार्टी से इस्तीफा देने के बाद सियासी तापमान चढ़ा हुआ है। मंगलवार को लेटर पैड वायरल होने के बाद जिसमें दावा किया गया कि भदोही विधानसभा सीट से BJP विधायक रविन्द्रनाथ त्रिपाठी ने BJP पार्टी छोड़ दिया है। यह लेटर पैड सोशल मीडिया पर जनपद में तेजी से वायरल होने लगा। वायरल लेटर पैड को संज्ञान में लेकर विधायक रविन्द्रनाथ त्रिपाठी ने ज्ञानपुर कोतवाली में तहरीर देकर मामले में विधायक रविन्द्रनाथ त्रिपाठी ने साइट पर फर्जी पोस्ट करने वाले व्यक्ति के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है और विधायक रविन्द्रनाथ त्रिपाठी ने कहा कि मैं मरते दम तक बीजेपी का सच्चा सेवक हूँ। भदोही जनपद में कोरोना मरीजों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। बुधवार को जिले में 11 नए कोरोना संक्रमित मरीज पाए गए हैं। इन सभी मरीजों के संक्रमित होने की पुष्टि जिले के मुख्य चिकित्सा अधिकारी सीएमओ डॉक्टर संतोष कुमार चक ने की है। इसके साथ ही जिले में कोरोना के संक्रमित मरीजों की संख्या पैंतीस हो गई है, लेकिन जनपद के लोग लापरवाह बने हुए हैं। अब तस्वीरों में देख सकते हैं, सुरियावा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में दवा लेने के लिए लोगों की भीड़ जुटी हुई है। कोरोना गाइडलाइन का पालन नहीं किया जा रहा है, शारीरिक दूरी तार तार हो रही है, लेकिन जनपद में कोरोना एक तरफ जहाँ हावी हो रहा है तो वहीं जनपद के लोग लापरवाह बने हुए हैं। और औराई थाना क्षेत्र के अहिमनपुर रेलवे स्टेशन के पास ट्रेन से कटकर एक अज्ञात 35 वर्षीय युवक की मौत हो गई है। सूचना पाकर मौके पर पहुंची औराई पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। पुलिस मामले की छानबीन में जुटी हुई है और पुलिस मृतक के शिनाख्त के प्रयास कर रही है। बताया जाता है कि बुधवार की सुबह लोग शौच के लिए निकले तभी रेलवे ट्रैक के किनारे एक अज्ञात व्यक्ति का शव दिखाई पड़ा, जिसके बाद लोगों ने औराई पुलिस को सूचना दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और पुलिस मृतक की शिनाख्त के प्रयास कर रही है। फिलहाल अभी तक मृतक की शिनाख्त नहीं हो पाई है। भदोही जनपद में बढ़ते कोरोना के मामले को लेकर जिला प्रशासन अलर्ट मोड पर है। 15 से 18 वर्ष के किशोरों का टीकाकरण पर जोर दिया जा रहा है और बड़ी संख्या में रोजाना बच्चों का कैंप लगाकर टीकाकरण किया जा रहा है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, ऊंच थाना क्षेत्र के पूरे नगरी इंटर कॉलेज में वैक्सीनेशन का कार्य किया जा रहा है। यहाँ पर कैंप लगाकर 15 से 18 वर्ष के किशोरों का वैक्सीनेशन किया जा रहा है। बाकायदा स्वास्थ्य विभाग कैंप लगाकर वैक्सीनेशन कर रहा है। चिकित्सकों के मुताबिक पूरे नगरी इंटर कॉलेज में आज 15 से 18 वर्ष के लगभग 200 किशोरों को वैक्सीनेशन किया गया है। सभी का वैक्सीनेशन आज बड़ी संख्या में लगभग 200 से अधिक बच्चों का वैक्सीनेशन किया गया है। जनपद के तमाम टीकाकरण केंद्रों पर बड़ी संख्या में लोगों का वैक्सीनेशन किया। भदोही जनपद के सेमराधनाथ गंगा घाट पर 14 जनवरी से लगने वाले माघ मेले की तैयारी को लेकर बुधवार को जिलाधिकारी आरका खौरी ने सेमराधनाथ गंगा घाट पर पहुंचकर स्थलीय निरीक्षण किया है। इसके साथ ही विभागीय अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश दिया। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, सेमराधनाथ मंदिर पर जिला जिलाधिकारी आरका खौरी दर्शन पूजन कर रही हैं। इसके बाद उन्होंने मेला समिति के पदाधिकारियों के साथ बैठक की। इसके बाद उन्होंने निर्देशित किया कि मेले में आए किसी भी तरीके से श्रद्धालुओं को प्रकाश और लाइट और पानी जैसी व्यवस्था की दिक्कत न हो और किसी भी तरीके से श्रद्धालु को दिक्कत न हो, जिसके लिए उन्होंने विभागीय अधिकारियों को निर्देशित किया है। इससे पहले उन्होंने सेमराधनाथ मंदिर में दर्शन पूजन किया है।
भदोही जनपद में आगामी सात मार्च को विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, जिसको लेकर के जिला प्रशासन अपनी तैयारियों में जुटा हुआ है। बुधवार को गोपी के नगर के विभिन्न इलाकों में पैरामिलिट्री फोर्सेज के जवानों ने भ्रमण किया है, लोगों से भयमुक्त होकर मतदान करने की अपील की है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, गोपी के नगर में बड़ी संख्या में पैरामिलिट्री फोर्सेज के जवान सड़क पर उतरे हुए हैं, मार्च पास्ट कर रहे हैं और लोगों से भयमुक्त होकर मतदान करने की अपील कर रहे हैं। आपको बता दें कि आगामी सात मार्च को जिले में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, जिसको लेकर जिला प्रशासन अपनी तैयारियों में जुटा हुआ है। गोपी के नगर में बड़ी संख्या में पर्याप्त पुलिस बल के साथ पैरा मिलिट्री फोर्सेज के जवानों ने भ्रमण करके लोगों से शांतिपूर्ण मतदान करने की अपील की है। सड़क पर उतरे अचानक से पैरामिलिट्री फोर्सेज के जवानों को देखकर लोगों में भगदड़।